Hello my dear students, I am Saurabh Kumar Pandey, teaching for various UPSC, SSC and other state exams from last more than 10 years. तो आज का सेशन हमारा ESE 2024 को लेकर, हालांकि पहले भी कई बार हमने डिस्कस किया हुआ है, पर uh, कुछ स्टूडेंट फिर से कह रहे थे 24 के लिए कैसे स्टार्ट करें, तो दोबारा हमने सेशन प्लान कर लिया है एक। किसी की कोई भी क्वेरी हो इसमें पूछ सकता है, किसी की कोई भी क्वेरी हो इसमें <clears throat> पूछ सकते हैं आप। पहले वॉइस वीडियो ये सब क्लियर आ रहा है कंफर्म कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ें। वॉइस वीडियो सब क्लियर है? वॉइस क्लियर आ रही सभी को? वॉइस क्लियर आ रही सभी को? बिल्कुल ठीक है। देखिए ESE के जीएस के लिए फिर से हम एक बार सारी बातें रिपीट कर दे रहे हैं। जिस तरह का इसका सिलेबस है, ये हर बार प्रॉब्लम रहेगी, हमेशा ये चर्चा रहेगी कि सर जीएस में स्कोर कहाँ से करें, क्योंकि ये कॉमन जीएस के टॉपिक तो है नहीं। जैसे नाम के लिए जीएस है, पर जीएस में यहाँ मैथमेटिक्स है, एप्टीट्यूड है, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट है, तो ये कोर जीएस के सब्जेक्ट तो है नहीं। कोर जीएस के नाम पर अगर देखें तो इसमें तीन सब्जेक्ट आपको मिलेंगे। कोर जीएस जो और भी एग्जाम में आता है, इन्वायरमेंट, आईसीटी, आईसीटी क्योंकि साइंस टेक का पार्ट है, और एक आपका करंट अफेयर्स। कोर जीएस अगर आप कहें तो ये तीन सब्जेक्ट हैं कोर जीएस के। और चौथा सब्जेक्ट कहना चाहें तो एथिक्स, पर एथिक्स हर एग्जाम में नहीं आता, सिविल सर्विसेज में मेंस वगैरह में आता है, ऑब्जेक्टिव पेपरों में और एग्जाम में नहीं मिलता। पर अगर हम कहें तो ये चार सब्जेक्ट मैक्सिमम आप जीएस के बोल सकते हो जो कोर जीएस है। एनवायरनमेंट कोर जीएस का पार्ट है, आईसीटी आपका साइंस टेक्नोलॉजी का पार्ट है, फिर करंट अफेयर और एथिक्स। जीएस के नाम पे चार सब्जेक्ट है। बाकी जो एरिया है वो जीएस है नहीं, वो कहीं ना कहीं आपका टेक्निकल का ही पार्ट है। तो ये सारा डिस्कशन हम करेंगे। पहले एक अनाउंसमेंट पार्ट देख लीजिए। ये अभी मुझे ध्यान आया एक <clears throat> अनाउंसमेंट जो है, GATE and ESE offline centre सभी को मालूम होगा, unacademy ओपन करने जा रहा है south Delhi. GATE and ESE offline centre Unacademy launch कर रहे हैं साउथ दिल्ली में। मार्च लास्ट वीक से क्लासेस शुरू होंगी इसमें, मार्च लास्ट वीक से स्टार्ट होगा। टीम कौन कौन होगी यहाँ पर ये दिखा रखा है। जीएस के मेरे टॉपिक कब शुरू होंगे वो सब अभी क्लैरिटी नहीं किस मंथ से स्टार्ट होगा। स्टार्टिंग में इसमें मैथ्स, एप्टी, टेक्निकल इस तरह की चीज़ें चलेंगी जो आपका GATE से कॉमन है। जीएस का पोर्शन इसमें जो आएगा, मेरे टॉपिक आएंगे तो बाद में आएंगे। फी वगैरह इसकी ये रखी गई है।
डिस्काउंट्स वगैरह ये हैं। लोकेशन इसकी यहाँ पर है, सैदुल आजाब साकेत, सैदुल आजाब साकेत। तो जीएस के नाम पे जो सब्जेक्ट है वो बेसिकली ये सब्जेक्ट है देखो, पर इसके अलावा मटेरियल साइंस है या प्रोजेक्ट मैनेजमेंट है, स्टैंडर्ड क्वालिटी है, तो ये तो आपके जीएस का टॉपिक है नहीं, ये तो आपका टेक्निकल का ही पोर्शन है। नाम जीएस दे दिया इन्होंने, नाम जीएस दे रखा है पर उसमें जीएस है नहीं, वो टेक्निकल का ही पोर्शन है। तो जैसा कि हम जानते हैं ESE पेपर Prelims वाला जो पेपर है, ESE Prelims वाला जो पेपर है, इसमें आपका एक पोर्शन आपका जीएस, एक पोर्शन आपका टेक्निकल। 200 मार्क्स का जीएस, 100 क्वेश्चंस, 2 आवर्स। टेक्निकल आपका 300 मार्क्स का, 150 क्वेश्चंस, 3 आवर्स। प्री की जो कट ऑफ बनती है कंबाइंड बनती है 500 में से, तो प्री की जो कट ऑफ बनेगी ये होगा 500 मार्क्स का, इसमें से आपकी कट ऑफ बनेगी। एक इसमें ध्यान रखिएगा सेक्शनल कट ऑफ भी है। सेक्शनल कट ऑफ आपका 15 पर, सेक्शनल का मतलब हो गया पासिंग मार्क्स यहाँ पर, कि अगर आप टेक्निकल में बहुत ज़्यादा नंबर ले भी आओ और नॉन टेक में अगर आप स्कोर नहीं कर पाए तो भी बात नहीं बनेगी। टेक्निकल में बहुत ज़्यादा स्कोर हो भी जाए तो भी यहाँ बात नहीं बनेगी, ठीक है। मान लीजिए टेक्निकल में आप 300 में से बहुत ज़्यादा नंबर भी ले आए पर यहाँ पर आपके 20 मार्क्स आए अगर, तो भी सिलेक्शन नहीं होगा। 15% का मतलब यहाँ पर यह है कम से कम 15% तो जीएस में लाना ही पड़ेगा, उसके बिना आपकी कट ऑफ नहीं काउंट होगी। अगर मान लीजिए जीएस में 200 में से 15% का मतलब हो गया 30 मार्क्स, 30 मार्क्स से अगर कम आ गए तो टेक्निकल में आप जितना भी ले आओ काउंट ही नहीं होगा, कट ऑफ नहीं निकलेगी, चाहे आप ओवरऑल कट ऑफ से ऊपर भी जा रहे हैं तो भी। कि मान लो ओवरऑल कट ऑफ 220 गई या 300 चली गई, पर आपके यहाँ पर नंबर बहुत अच्छे हैं, यहाँ कुछ नंबर आए नहीं, 5 नंबर आए, 10 नंबर आए, तो भी क्वालिफाई नहीं होंगे। ये क्राइटेरिया पहले भी था, ये क्राइटेरिया अभी भी है।
अब जैसे जैसे पेपर होते जा रहे हैं, 17 में देखो पैटर्न चेंज हुआ था, नया पैटर्न जो आया था ES का, ये 17 में चेंज हुआ था। अब ज़्यादा से ज़्यादा पेपर जैसे अवेलेबल होते जा रहे हैं, लोग इसके बारे में और आइडिया लगा पा रहे हैं कि जीएस में किस तरह की चीज़ें होंगी। मैंने बताया था अभी तक जो ट्रेंड था 90 मार्क्स तक अगर जीएस में आ जाते ये अच्छा स्कोर था। 200 में से 90 मार्क्स अगर आ जाते ये अपने आप में अच्छा स्कोर था। अब आप ध्यान रखिएगा ईयर बाय ईयर ये भी शिफ्ट होगा। अब ये 90 मार्क्स वाला ट्रेंड है, ये भी बदलेगा, धीरे धीरे 95, 100 की तरफ भी लोग स्कोर करना शुरू करेंगे। एक दो साल पहले तो टॉपर जो है वो भी 90 मार्क्स लाना उसके लिए भी डिफिकल्ट था, यहाँ मुश्किल हो जाती थी। अब जैसे जैसे पेपर होते जा रहे हैं, पैटर्न लोगों को पता चलता जा रहा है, प्रीवियस ईयर काफ़ी अंदाज़ा दे देता है पेपर किस तरह का बनेगा, तो अब धीरे धीरे ऊपर की तरफ शिफ्ट होगा। कंपटीशन क्योंकि टफ है, सीटें कम है, लोग ज़्यादा अपीयर हो रहे हैं और हर कोई सब कुछ पढ़ के जाएगा, पुराने बच्चे भी होंगे, तो अब ये धीरे धीरे जीएस भी ऊपर की तरफ शिफ्ट होगा। अगर मैं 100 मार्क्स की बात करूं, अभी तक मैं 90 मार्क्स के लिए बोलता था कि 90 मार्क्स तक तो कैसे स्कोर कर सकते हैं, अब मैं 100 मार्क्स को रेंज लेके चलता हूं, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है साल साल दर साल कुछ ना कुछ ये ऊपर की तरफ जाएगा ही। तो 90 की बजाय अब हम अगर हम 100 मार्क्स को रेफरेंस लेकर चलें 2024 तक के लिए, तो सर जीएस तो हमें बड़ा एब्सर्ड सा लगता है, ESE में जीएस जो है, यहाँ जीएस के नाम पे कोई हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी तो पॉलिटी तो आता नहीं है, 17 के पहले आता था। 17 में जो पैटर्न चेंज हुआ है उसमें टेक्निकल सब्जेक्ट्स वगैरह जीएस में डाल दिए गए। उससे पहले हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी जो बाकी एग्जाम में जीएस है वही जीएस यहाँ भी होता था। 17 में जब पैटर्न चेंज किया है तो वो सब सब्जेक्ट हट गए, इससे अलग तरह के सब्जेक्ट इसमें ऐड कर दिए गए। इसलिए भी नंबर लाना मुश्किल हो रहा था क्योंकि लोगों को आइडिया नहीं था आएगा क्या, पेपर के बारे में बिल्कुल ब्लैंक था, किसी को नहीं पता था कहाँ से क्या पूछ लेगा। उसमें भी टीचर के एक्सपर्टाइज के ऊपर था कि वो क्या पढ़ा रहा है। टीचर टू टीचर बात डिपेंड कर रही थी कि कौन टीचर क्या टॉपिक करा, कवर करा के भेज रहा है और वो एग्जाम में मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। ठीक है, एथिक्स को लोगों ने बिल्कुल हवा बना रखा था, बहुत टफ है बहुत टफ है, सबसे आसान क्वेश्चन एथिक्स में पूछ रहा है। ठीक है, तो अननेसेसरी एग्जाम को प्रेशर लेकर नहीं चलना है, हमें कैसे प्रोसीड करना है, वन बाय वन कैसे आगे बढ़ना है, उस पर हम बात करेंगे इस सेशन में। ठीक है, 100 मार्क्स तक का इंतजाम किस तरह से हो सकता है। अब कुछ लोगों को लग रहा होगा सर भाई आप एज अ टीचर बोल रहे हैं तो आपको तो लग रहा है कि 90 मार्क्स लाना आसान है, और एक परसेप्शन बना हुआ है लोगों का कितने नंबर लाना तो बड़ा मुश्किल काम है ESE में। मैं बार बार इस बात को बोलता हूँ, क्यों बोलता हूँ? क्योंकि टॉपिक सेलेक्ट कर लो आप, जीएस में क्या क्या टॉपिक पढ़ के जाने हैं, आप पहले एरिया प्रायोरिटी सेट कर लो। कुछ भी कैसे भी मत पढ़ने बैठ जाओ क्योंकि टाइम सबके पास उतना ही है। और टेक्निकल में बहुत ज़्यादा डिफ्रेंशिएट आप नहीं कर सकते, टेक्निकल में सारे बच्चे अच्छे हैं, सारे मतलब कि अगर 4 लाख बच्चा पेपर दे रहा है मान लो GATE का, और कुछ बच्चे उसमें ESE भी अपियर हो रहे हैं, तो टेक्निकल के बिना तो GATE में भी बात नहीं बनेगी, ESE में भी बात नहीं बनेगी। तो मैं मानता हूं कि जितना क्राउड पेपर दे रहा है, 30% बच्चा जरूर ऐसा होगा जिसका टेक्निकल अच्छा है। और टेक्निकल में 10-10 नंबर का भी अगर डिफरेंस लाना हो, गैप लाना हो, बड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि टेक्निकल में कंपटीशन बहुत है। टेक्निकल में सबको ही सब कुछ पढ़ के जा रहा है, ज़्यादा फोकस सबका टेक्निकल पे है कि पूरे साल में जितना वो टाइम दे रहे हैं, 80% टाइम तो टेक्निकल को ही दे रहे हैं। टेक्निकल में 5 नंबर का भी डिफरेंस क्रिएट करने में हालत ख़राब हो जाएगी। नॉन टेक एक ओपन एरिया है, टॉपर भी यहाँ पर स्ट्रगल कर रहा है नॉन टेक में। तो यहाँ पर अगर प्लानिंग करके चलेंगे, टेक्निकल में 5-10 नंबर का डिफरेंस क्रिएट करने में हालत ख़राब हो रही है, नॉन टेक में वो इजीली कवर हो सकता है। प्री के कट ऑफ तो दोनों में कंबाइंड है, ठीक है। तो मैं इस पर जोर दे रहा हूँ कि नॉन टेक में स्कोर कैसे हो सकता है। मैं बार बार इस बात को रिपीट कर रहा हूँ, 17 से लगातार बोल रहा हूँ इस बात को, और किसी भी स्ट्रेटजी क्लास में बताया हुआ है, हर बैच में बोला हुआ है। सबसे पहले दो सब्जेक्ट मैथ्स और एप्टी। इसमें भी कुछ लोग कह देते हैं सर मैथ्स में लेंथी क्वेश्चन आ गया था, ऐसी बेवकूफ़ी की बातें करते हैं, लगता ही नहीं कि हम इंजीनियर को पढ़ा रहे हैं या इंजीनियर से बात कर रहे हैं। ये वो क्राउड है जो 90% से ऊपर बच्चा, बल्कि 95% से ऊपर बच्चा जो GATE ESE दे रहा है, उसने जेई की तैयारी अपने समय पे जरूर की होगी, मेरा मानना है 95% क्राउड से ऊपर ही होगा जिन्होंने जेई जरूर दिया होगा एक बार दो बार। इलेवन ट्वेल्थ में मैथ्स पढ़ा हुआ है, जेई की कोचिंग में मैथ्स पढ़ा हुआ है, उसके बाद बीटेक जब किया, बीटेक में 3 सेमेस्टर मैथमेटिक्स पढ़ा, फिर GATE के लिए दोबारा कोचिंग में मैथ्स पढ़ाया जा रहा है, जबकि मैथ्स के लिए कोचिंग की भी जरूरत नहीं है। GATE के लिए अगर आप मैथ्स की क्लास भी करते हो वो भी जरूरत नहीं है, क्योंकि आपने पूरी जिंदगी में जितना पढ़ा है 50% ओनली मैथ्स पढ़ा है। मतलब इंजीनियर से मैथ्स एक्सपेक्ट ना करें तो क्या बीए वाले से एक्सपेक्ट करें कि वो मैथमेटिक्स के क्वेश्चन बना के आएगा? और इसमें तुम कह रहे हो सर लेंथी क्वेश्चन आ गए, मेरे से नहीं बन रहा। अगर तुम मैथ एप्टी नहीं कर सकते तो तुम्हारे लिए GATE भी नहीं है, तो फिर तुम्हारे लिए ES भी नहीं है। सुनने में थोड़ा खराब लग रहा होगा, लगना भी चाहिए। इलेवन ट्वेल्थ में मैथ्स तुम पढ़े हो, जेई की तैयारी में पढ़े हो, बीटेक में तीन तीन सेमेस्टर पढ़े हो, इतना मैथ्स पढ़ने के बाद भी फिर GATE की कोचिंग में मैथ्स पढ़ रहे हो, प्रीवियस ईयर पेपर तुम्हारे पास अवेलेबल है, तो भी तुम मैथ्स में स्ट्रगल कर रहे हो, तो इंजीनियरिंग कैसे हो गई? और इंजीनियरिंग में भी टेक्निकल सब्जेक्ट तुम्हारे जो हैं 50% सब्जेक्ट तो न्यूमेरिकल बेस्ड होते हैं, कुछ सब्जेक्ट थ्योरी वाले हैं, कुछ न्यूमेरिकल वाले हैं। बिना मैथमेटिकल अप्रोच के, बिना मैथमेटिक्स के एप्टीट्यूड के टेक्निकल में भी कमांड कर पाना आसान नहीं है। Second order differential equation, third order differential equation तक आप टेक्निकल में सॉल्व करते हो और आप, अ, मैथ्स में कंफर्टेबल नहीं हो। तो ये बात देखो, प्रॉब्लम क्या है ना, कई बार लोग कहते हैं कि, कई बार एक चर्चा सुनने को मिलती है कि सर जॉब है पर यूथ में स्किल नहीं है। हालांकि मैं इस बात से एग्री नहीं करता, स्किल्ड यूथ खूब है, बेरोजगारी देश में इतनी है, स्किल्ड यूथ कम नहीं है, स्किल्ड यूथ बहुत है, पर काफी बड़ा एक मास ऐसा भी है जो नॉलेजेबल बिल्कुल भी नहीं है।
अगर मैं ओवरऑल यूथ की बात करूं तो 50% से 60% यूथ ऐसा है जो नॉलेजेबल है, जो डिजर्व करता है, और 50% या 40% के आसपास ऐसा है जिसको बीटेक कर तो लिया पर उसको पता ही नहीं है कुछ भी। मैथ उससे नहीं बन रहा, मैट्रिक्स के क्वेश्चन उससे नहीं बन रहे, आइजन वैल्यू आइजन फंक्शन नहीं बन रहा, इंग्लिश की कोई बेसिक टर्म उसको नहीं पता, फिर वो एक्सपेक्ट करता है कि मुझे जॉब नहीं मिल रही, प्राइवेट वगैरह प्लेसमेंट नहीं हो रहे। प्राइवेट कंपनी तो ये सब चीज़ें देखेगी, सरकारी में आपको कंपीट करके निकालना पड़ेगा। तो अपना सबसे बड़ी ज़रूरत है कि जॉब के लिए हम फाइट कर रहे हैं, हमें साल दर साल खराब करते जाना है या कभी हम खुद को भी झांक के देखेंगे, कभी हम अपना भी सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन करेंगे कि नहीं। कंपटीशन है रिलेटिव कि बाकी लोग कहाँ पर है और आप कहाँ पर हो। तो कुछ तो ऐसा होगा जो बाकी लोगों ने आपसे ज़्यादा किया है, इसलिए वो सेलेक्ट हो रहे हैं और आप नहीं हो पा रहे। गवर्नमेंट जॉब में मानता हूँ कि बहुत कंपटीशन है, टफ हो जाता है, नहीं निकलता, कोई दो नंबर से रह गया, पर प्राइवेट में भी नहीं हो पा रहा, कैंपस प्लेसमेंट भी नहीं हो पा रहा, कोई कंपनी में इंटरव्यू देने जा रहा है वो पहले ही भगा दे रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है? सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन खुद भी तो करने की जरूरत है। पूरी दुनिया में बुराई ढूंढ रहे हैं पर अपने अंदर झांक के हम नहीं देख रहे कि हमारे अंदर क्या कमियां हैं। जब मैं क्लास कराता हूं, ऐसे ऐसे इंग्लिश के बेसिक टर्म बच्चों को नहीं पता, लगता ही नहीं कि इतने साल उन्होंने किया क्या है। मतलब जो पांचवी क्लास के बच्चे का लेवल है उससे भी बदतर हालत है और बीटेक की डिग्री भी है उनके पास। ये कोई अलग से बात नहीं कह रहा हूं मैं, रियल लाइफ एग्जाम्पल बोल रहा हूं, ऐसा ऐसा भी क्राउड है। प्रॉब्लम ये नहीं कि अभी तक उनको नहीं आता, पर कम से कम अब तो मेहनत करनी पड़ेगी। कोई व्यक्ति बीटेक से अवेयर है, कंपनी प्लेसमेंट के लिए वो वर्क कर रहा है, चार पाँच साल का टाइम उसने दिया, और आप बीटेक के बाद जागे हो और तब भी सोचो कि बिना पढ़े आसमान में कोई चमत्कार हो जाए और मैं सेलेक्ट हो जाऊं, ऐसा नहीं होने वाला। मिरेकल पूरी लाइफ में कभी कभार होते हैं, हमेशा मिरेकल नहीं होते, ठीक है। और तुक्के से कहीं हो भी जाओ तो आगे सस्टेन नहीं कर पाओगे। देखो कंपनियों में लगातार ले ऑफ चल रहे हैं दुनिया में, तो कैपेबल लोग नहीं होंगे तो ले ऑफ में चले जाएंगे। नॉलेज का सब्स्टिट्यूट कुछ नहीं है, नॉलेज तो करना ही पड़ेगा। जॉब करनी है तो देखो किसी भी चीज में आप काम करना चाहो, जैसे आप स्पोर्ट्स खेलना चाहो या आप इंजीनियरिंग स्टूडेंट हो या आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, जो भी काम लाइफ में करना चाहो, मैं दो ही पॉइंट बोलना चाहता हूं। अपने काम के प्रति पैशनेट होना। आप अपनी कंपनी से बहुत प्यार करो मत करो, एक जो बड़ी फेमस कहावत है, पर अपने काम में आपको एक्सपर्ट होना चाहिए। अगर आप अपने काम में एक्सपर्ट हो तो कंपनी हो सकता है आपको दो चार नखड़े उठा भी ले। पॉइंट ये है कि अपने काम में आपको अगर आप कैपेबल नहीं हो तो बटरिंग करके और जी हुजूरी करके काम नहीं चल पाएगा, आज नहीं तो कल बाहर हो जाओगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है अपने काम के प्रति डेडिकेशन है कि नहीं। काम को आप बर्डन की तरह लेकर चल रहे हैं या उसको एंजॉय कर रहे हैं आप, कि आपको बारह घंटे भी अगर कभी मेहनत करनी पड़ रही है तो आप उसको बर्डन की तरह तो कैरी नहीं कर रहे हो, तैयारी किसी और के कहने पर तो नहीं कर रहे हो, तुम्हारे खुद के अंदर से है तैयारी करना तो बताओ। खुद के अंदर से तैयारी करना होगा तो नॉलेज गेन करने में मजा आएगा, तुम्हें पढ़ने में अच्छा लगेगा, कुछ नया सीखोगे तो चेहरे पे एक स्माइल आ जाएगी, खुशी आ जाएगी, मैंने कुछ नया सीखा। पर कई लोग कितना भी अच्छा सिखा दो, कितना भी अच्छा कंसेप्ट बता दो, चेहरा उतरा हुआ है, मतलब किसी और के कहने से तैयारी कर रहे हैं, टाइम पास कर रहे हैं। सबसे वैल्यूएबल चीज है लाइफ में टाइम, उसको पास नहीं करना चाहिए।
सबसे कीमती चीज़ अगर जीवन में कुछ है तो टाइम है। टाइम, हेल्थ, ये कुछ चीज़ें जिनकी प्रायोरिटी बहुत ज़्यादा है। और अगर टाइम को आपने पास कर दिया तो टाइम भी आपको पास कर देगा। क्लियर है? समय बीतता जाएगा, पता लगा पाँच साल गैप हो गए, सात साल गैप हो गए, कुछ हुआ नहीं। तो जो भी काम करें, डेडिकेशन सबसे पहली चीज़ है। डेडिकेशन, परसीवरेंस, दृढ़ निश्चय, पंक्चुअलिटी, तीन चार आपके अंदर एट्रीब्यूट ऐसे होने चाहिए, गुण ऐसे होने चाहिए किसी भी काम में, चाहे आप म्यूजिक में इंटरेस्टेड हो, कोई भी व्यक्ति जो किसी भी फील्ड का बड़ा महान व्यक्ति बना है वो अपने काम में जरूर एक्सपर्ट रहा है। उसका एटीट्यूड हो सकता है एरोगेंट रहा हो, गुस्सा आता हो, कुछ ब्लंट हो, स्ट्रेट फॉरवर्ड हो, कुछ भी कमियां हो सकती हैं उसके अंदर, पर अपने काम में वो परफेक्शन है, इसीलिए दुनिया ने उसका सम्मान किया है। काम में परफेक्शन नहीं है तो आज नहीं तो कल एवरेज होकर रह जाओगे तो एवरेज तरीके से ही लाइफ कट जाएगी। औरों से अलग बनना है तो अपने काम में भले आप एक ही चीज जानते हो, पर उस एक चीज को आप अच्छे से जानते हो। अच्छे से मतलब है कि आप उसको, आप खुद में कंफर्टेबल हो कि कुछ अगर आएगी बात तो आप डील कर लोगे, या उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने में आप पूरे मन से लगोगे। किसी व्यक्ति को मैथमेटिक्स में नॉलेज है, हो सकता है कोई क्वेश्चन उससे नहीं बने, पर उस क्वेश्चन, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने में उसको इंटरेस्ट आएगा, वो बोरिंग नहीं फील करेगा। तो अगर आप ये कह रहे थे, जैसे इस बार पेपर में बच्चे ने बोला सर मैथ्स में ना कुछ क्वेश्चन लेंदी थे, तो तुम इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हो, तुम्हें तीन चार स्टेप करने के बाद नहीं पता चला कि लेंदी क्वेश्चन है, या जानबूझ के बीच में वो क्वेश्चन दिया गया तुम्हारा टाइम खराब करने के लिए, ताकि तुम बाकी क्वेश्चन अटेम्प्ट ना कर पाओ, कई आसान क्वेश्चन आगे जो है वहां तक पहुंच ही नहीं पाओगे। कंपटीशन सिलेक्शन प्रोसीजर नहीं है, रिजेक्शन प्रोसीजर है। बल्क में लोगों को बाहर निकालना है, सिलेक्शन रेट तो दो चार परसेंट भी नहीं है। पूरी भीड़ जो पेपर दे रही है दो चार परसेंट भी सिलेक्शन नहीं है, तो लोगों को बाहर निकालना है। तो बाहर निकालने के क्या तरीके हैं? एक तरीका है निगेटिव मार्किंग, सबसे ज्यादा लोग जो बाहर होते किए जाते हैं निगेटिव मार्किंग वो तरीका है। दूसरा तरीका है बीच बीच में लेंदी क्वेश्चन देकर टाइम किल कर दो, ताकि आगे के क्वेश्चन देख ही ना पाए, बाद में घर आके सर पकड़ के बैठ जाए कि ये क्वेश्चन तो आसान था, मैं देख ही नहीं पाया। तो जब तुम प्रीवियस ईयर पेपर लगा रहे हो, पूरे साल तैयारी कर रहे हो, तो प्रीवियस ईयर भी लगाओगे, टेस्ट सीरीज भी लगाओगे, क्या तुम्हें इतना पढ़ने के बाद क्वेश्चन तीन चार स्टेप करने के बाद नहीं पता चलता कि क्वेश्चन लेंदी है? पांच मिनट अगर तुम्हारा ये क्वेश्चन खा जा रहा है तो तुम्हें नहीं समझ में आया कि मुझे इस क्वेश्चन को छोड़ के पहले आगे बढ़ जाना चाहिए, लास्ट में टाइम मिलेगा तो देखूंगा, या ये ट्रैप है मैं इसको छोड़कर आगे बढ़ जाऊं, नहीं भी बनेगा तो कोई बात नहीं है, इसकी बजाय मैं चार क्वेश्चन दूसरे कर लूं। मैथ्स में ऐसा नहीं होगा कि पंद्रह क्वेश्चन आए होंगे तो पंद्रह के पंद्रह लेंदी होंगे, चार लेंदी होंगे, ग्यारह सिंपल होंगे। इस बार भी यही रहा होगा। यही स्मार्टनेस होती है, पेपर को समझने का तरीका ये होता है जो आप नहीं समझ पाते। फिर बाद में कहते हैं सर आप तो कह रहे हो इतने नंबर आ जाते, आपका क्या है, आप तो ऐसे ही बोल दे रहे हो, मुझे पता है कितना टफ पेपर, कितने लेंदी क्वेश्चन थे, तो मैं बोल तो रहा हूं लेंदी क्वेश्चन थे, छोड़ देते उसको।
लेंदी क्वेश्चन इंजीनियर होकर तुम्हें दो चार स्टेप में भी नहीं पता चला कि लेंदी है, ये दिक्कत है कि तुम लेंदी क्वेश्चन को आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हो दो चार स्टेप करने के बाद भी कि कितना लेंदी होगा, तो किस बात की मैथमेटिक्स तुम्हारी अच्छी है। चार स्टेप मैथमेटिक्स में करके इतना पता चल जाता है कि क्वेश्चन किस तरफ जा रहा है, बनेगा कि नहीं बनेगा, ये टाइम कितना किल कर रहा है। वो जानबूझ के बीच में डाला जाता है तुम्हारा टाइम खराब करने के लिए। और ये क्वेश्चन तुम्हें GATE में ही मिलेंगे, ES में ही मिलेंगे, टेक्निकल हो चाहे नॉन टेक हो, दोनों की बात कर रहा हूं मैं। तो ना करते ना उस क्वेश्चन को, क्या प्रॉब्लम थी। पर मैं इसलिए बोल रहा हूं, जैसे एफटी है, एफटी में बहुत लेंथी क्वेश्चन नहीं बनते, और बनेगा भी तो एक से दो क्वेश्चन। मैथ्स में जैसे मान लो पंद्रह क्वेश्चन आए, मैं मानता हूं कि चार लेंथी होंगे, ग्यारह आसान होंगे, और बाकी ग्यारह जो होंगे उसमें चार स्टेप के बाद पांचवा स्टेप लिखने की जरूरत नहीं है, चार ही स्टेप के अंदर आंसर आ जाएगा। तुम्हें लग रहा होगा कि सर तो नॉन टेक पढ़ाते हैं, मैथ्स की बात सर को कैसे पता है, सर ने पहले कई साल मैथ्स ही पढ़ाया हुआ है, तो मुझे मालूम है कई सारे क्वेश्चन तुम्हारे, जैसे गॉस सीडल है, गॉस डाइवर्जेंस है, कई मैट्रिक्स का क्वेश्चन है, चार स्टेप के बाद पांचवें स्टेप की जरूरत नहीं पड़ती। पंद्रह क्वेश्चन में चार लाइन दिए तो ग्यारह चार लाइनर, फोर लाइनर होंगे, तीन से चार लाइन में आंसर पता चल जाता है। रेसिड्यू वाला क्वेश्चन है, कॉची रीमन इक्वेशन है, ठीक है, ग्रीन्स थ्योरम है, उसके अलावा स्टोक्स थ्योरम है, ये क्वेश्चन लेंथी नहीं बनते। पेपर बनाने वाले को पता है कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, तुम्हारा सेमेस्टर एग्जाम नहीं है ये, तो तीन चार लेंथी होंगे, दस ग्यारह सिंपल होंगे, पंद्रह के आसपास क्वेश्चन तो मैथ्स मैथ्स आ जाता है, इस बार और ज्यादा आया था। एफटी में सीटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन आ जाए, ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन आ जाए, डायरेक्शन का क्वेश्चन आ जाए, परसेंटेज पूछ ले, रेशियो प्रोपोर्शन पूछ ले, वर्क, वर्क टाइम पूछ ले, तो इस तरह के जो क्वेश्चन है आपके एफटी में, मान के चलो अगर एफटी में पंद्रह क्वेश्चन आते हैं, दो क्वेश्चन ऐसे होंगे जो बहुत लेंथी होंगे, बाकी एफटी लंबा नहीं खींचता कभी भी। तुम एफटी का सत्रह से लेकर बाईस तक का कोई पेपर देख लो, हर साल दो क्वेश्चन ऐसे होंगे जो लेंथी होंगे। बहुत रेयर चांस बनता है एफटी में कि बहुत लंबा क्वेश्चन जाए। एफटी का मतलब ही यही है कि तीन चार स्टेप में सॉल्व हो जाना चाहिए। दो तीन क्वेश्चन हो सकते हैं कि लेंथी जाएंगे, बाकी क्वेश्चन आपके बहुत लेंथी नहीं होते एफटी में। मैथ्स से भी सिंपल पड़ता है ये, और इंजीनियर को एफटी, एफटी नहीं आ रहा तो फिर तो बीए वाले से उम्मीद करें कि वो एफटी सॉल्व करे, इसका मतलब भाई इंजीनियर को हिस्ट्री ज्योग्राफी यहां होता तो टफ पड़ता, मैथ्स एफटी इंजीनियर नहीं करेगा तो कौन करेगा, तुम ये बताओ मुझे। इंजीनियरिंग वाले बच्चे को मैथ्स एफटी से आसान कुछ रख सकते थे क्या यहाँ पर? तुम्हें मैथ्स एफटी नहीं आता तो तुम्हारा प्रॉब्लम है, जिसने ये डिजाइन किया है सिलेबस गलती उसकी नहीं है, उसने तुम्हारे फेवर में दिया है सब्जेक्ट। मैथ्स एफटी इंजीनियर के लिए दिया जाएगा, बीए वाले को नहीं दिया जाएगा। बीए वाला हाथ पैर खड़े कर देता है, भाई बहुत मुश्किल है मेरे से नहीं बन रहा। डिफरेंशियल इक्वेशन हर साल क्वेश्चन आया, तुम उठा के देख लो, दो दो तीन तीन क्वेश्चन डिफरेंशियल इक्वेशन हर साल पूछा गया है। और मैथ्स एफटी तुम्हें नहीं आ रहा तो फिर गलती तुम्हारे एंड पर है, पेपर बनाने वाले के एंड पर गलती नहीं है। अपने आप में फिर कमी ढूंढो इस बात को लेके।
बहुत आसान है कमी निकाल देना, सर कोचिंग ने कुछ नहीं कराया, टीचर ने कुछ नहीं कराया, तुम्हें खुद मैथ्स सेफ्टी नहीं आ रहा था, तुम कोचिंग का वेट कर रहे थे, मैं बीटेक के बाद जब कोचिंग करूंगा तब मैथ एप्टी सीखूंगा, इतने साल पढ़ने के बाद तुम्हें मैथ एप्टी नहीं आया, तो तुम्हारे एंड पर गलती है और कंपटीशन ऐसे ही रहेगा, तुम्हारे हिसाब से कंपटीशन डिजाइन नहीं होगा। और ये दो सब्जेक्ट नहीं अगर तैयार होगा तो GATE में भी नंबर नहीं आएंगे, ES में भी नहीं आएंगे। जिस तरह का कंपटीशन है रैंक वैंक नहीं आ पाएगी, ये क्लियर कट। और मैथ्स सेफ्टी के बिना कोई अगर रैंक लाया हो तो बता दे, GATE और ES में रैंक आ गई और मैथ्स सेफ्टी बिल्कुल सॉल्व ना कर पाया हो। वेटेज देख लो कितना कितना है, इसी बार ES में इस बार ये दोनों मिलाकर बासठ नंबर का आया है। अब बताओ जरा, दो सौ में से बासठ नंबर अकेला मैथ्स सेफ्टी है। हर बैच में हर बच्चे को बोल के भेजा हुआ है कि ये सबसे पहले करना। और इसके, इसके लिए ऐसा नहीं कि लास्ट में जीएस पढ़ेंगे, तुम्हें GATE देना है तो मैथ्स सेफ्टी पढ़ना है, ES देना है तो भी मैथ्स सेफ्टी पढ़ना है। इलेक्ट्रिकल वालों के मेंस का पार्ट भी है मैथमेटिक्स, जो मेंस का पेपर होगा उसमें भी आएगा मैथ्स। तो मैथ्स सेफ्टी पढ़े बिना GATE कैसे करोगे, ES कैसे करोगे, और इलेक्ट्रिकल वाला तो मेंस में कैसे करेगा। तो सबसे पहले तैयार होना चाहिए। ये कॉमन सब्जेक्ट हैं GATE के लिए भी, ES के लिए भी, और इंजीनियर को आसान पढ़ना चाहिए, तो सबसे पहले तैयार होना चाहिए मैथ्स सेफ्टी। इस बार सिक्सटी टू मार्क्स का था, उससे पहले छियालीस नंबर का आया है। तो आप देखो वन फोर्थ मतलब पच्चीस परसेंट के ऊपर हर बार मैथ्स सेफ्टी पूछ रहा है। हंड्रेड मार्क्स कैसे आ सकते हैं? इसको स्कोर नहीं करोगे तो न, नहीं बनेगा, ध्यान रखना। इस बार भी जो गड़बड़ किए हैं, मैथ्स सेफ्टी नहीं बना, एक तो ये गलती किए हैं, दूसरी तुक्के ज़्यादा लगाए, निगेटिव मार्किंग ज़्यादा किए, दो कारण है जो नंबर नहीं आए इस बार बच्चों के। जिनका मैथ्स सेफ्टी वीक रहा होगा और तुक्का ज़्यादा लगाए होंगे उनका स्कोर नहीं बना होगा। मैथ्स सेफ्टी के बाद तीसरा सब्जेक्ट इन्वायरमेंट। इन्वायरमेंट जो वेरी कर रहा है, दो तीन साल ज़्यादा पूछा था, उसके बाद कम पूछा है। इसकी रेंज चौदह से लेकर और बाईस नंबर, ये रेंज आ रही इस समय जो ट्रेंड है चौदह से बाईस के बीच, मतलब सात से लेकर ग्यारह क्वेश्चन तक, सात से ग्यारह क्वेश्चन तक। तो इसमें मैं ये कह सकता हूं कि दस क्वेश्चन अगर आएंगे, सात क्लास के पढ़े आ जाएंगे, तीन नहीं बनेंगे। मैं पहले ही बोलता हूं इस बात को, इस बार का पेपर देख लो चाहे पुराना देख लो, दस क्वेश्चन आएंगे अगर एवरेज मान के चलूं, सात क्लास से बनेंगे, तीन नहीं बनेंगे। तीन में क्योंकि वो कुछ भी पूछता है फिर, और वही क्वेश्चन जो बिल्कुल एब्सर्ड क्वेश्चन है उन्हीं को नहीं करना है। ES के पेपर में नंबर क्यों नहीं बन रहा, दो बातें जरूरी है जानना, कौन से क्वेश्चन करने वाले हैं, कौन से क्वेश्चन छोड़ने वाले हैं। कई क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे जिनका सिर पैर नहीं है, कभी जिंदगी में सुने ही नहीं हो, पहली बार यही सुनोगे और दोबारा कभी आया भी नहीं होगा, ना कभी आएगा। तो ऐसे क्वेश्चनों को नहीं करना, ये भी जानना जरूरी है। एक बच्चा बोल रहा था कि मैंने यूट्यूब पे एक टॉपर को सुना, वो कह रहा है कि तुक्का नहीं लगाओगे, ज़्यादा अटेम्प्ट नहीं करोगे तो बाहर हो जाओगे। ऐसे ऐसे तो लॉजिक सुनते हैं, टीचर बता रहा है क्लास में, वो नहीं सुनना। एक टॉपर को सुन लिया, पेपर तुम्हारा ले भी था वो।
तुक्का लगा के तुम कैसे स्कोर कर लोगे? तुम्हें अगर तीस क्वेश्चन नहीं बनते तो नहीं बनते। किस्मती होगी कि उस दिन तुम तीस लगाओ और बीस तुक्के सही लग जाए। और अगर उतना निगेटिव हो गया तो कहाँ पहुँच जाओगे सोचो, जो आज आता हुआ नंबर था वो भी चला गया। सत्तर नंबर भी बन रहे होंगे, पाँच पचास पहुँच जाओगे सीधे, बीस नंबर निगेटिव पहुँच जाओगे। तो ये सब गलती नहीं करनी है, तुक्का नहीं लगाना। तुक्का कब लगाना है वो भी हम बात कर रहे हैं अभी। चौथे नंबर पे सब्जेक्ट, पिछले साल से मैं एथिक्स को फोर्थ नंबर पे रख रहा हूँ। अब इस पे बड़ा कंट्राडिक्शन रहता है लोगों के बीच। फोर्थ नंबर पे जब मैं एथिक्स रखता हूँ तो पिछली बार से मैंने एथिक्स को चौथे नंबर पे बोलना शुरू किया था कि एथिक्स को फोर्थ पे रखना। कारण क्या है कि कई इंस्टीट्यूट देखो ऑनलाइन ऑफलाइन कई लोग पढ़ा रहे हैं। एथिक्स को लेकर एक परसेप्शन बना हुआ है कि इंजीनियर को समझ में नहीं आएगा, बहुत टफ सब्जेक्ट है, याद नहीं हो पाता, टर्म्स बड़े सिमिलर लगते हैं, ये कैसे हो पाएगा, क्वेश्चन नहीं बनेंगे। कोई कह रहा है कि एथिक्स से क्वेश्चन ही सोशलॉजी से पूछ दे रहा है, कोई कह रहा है फिलोसफी से पूछ रहा है, कुछ नहीं है, सिंपल सब्जेक्ट है। सबसे पतली बुक अगर किसी की है तो एथिक्स की है, सबसे पतले नोट्स हैं वो भी एथिक्स के हैं, सबसे कम आवर्स में कंप्लीट होता है तो एथिक्स है। इसमें कलाकारी है टीचर के ऊपर, क्योंकि अपने आप से अगर ये पढ़ोगे तो मोरलिटी, फिलोसफी अपने आप से समझना मुश्किल होगा कि <laughs> कि मोरलिटी और एथिक्स में क्या अंतर है नहीं पता। बहुत आसान सब्जेक्ट है, कलाकारी है कि जो टीचर समझा रहा है वो एक कहानी की तरह आपके दिमाग में बैठा दे बात को। सब्जेक्ट बहुत सिंपल है, क्वेश्चन बनेंगे। 19 से मैंने इस सब्जेक्ट को पढ़ाना शुरू किया था, पहले मैं ये नहीं पढ़ाता था। जहाँ मैं पहले पढ़ाता था तो जब पेपर होते थे चर्चा होती थी लोगों के बीच में, एथिक्स नहीं बन रहा। जब आंसर वगैरह प्रिपेयर किए जाते थे तो कोई कहता था क्वेश्चन सोशलॉजी से आ रहा है, कोई कह रहा है क्वेश्चन कहीं और से आ रहा है, जबकि तब भी टफ नहीं आ रहा था। जब एक्चुअल में क्या हुआ था, 17 में जब पैटर्न चेंज हुआ था तो मैंने पूरी एनालिसिस एक बार निकाली कि मार्केट में कौन कौन सी चीज़ें किस नाम से अवेलेबल है। जैसे मान लो मुझे अगर कोई बोले कि आप यूपीएससी का पेपर बनाइए ESE का, तो जो सोर्स अवेलेबल होंगे कहीं ना कहीं मैं उनको रेफर तो करूंगा। तो उसी तरह कोई दूसरा पेपर बनाया होगा तो वो भी उनको रेफर करेगा। इंजीनियरिंग एथिक्स आपके सिलेबस का जो पार्ट है वो इंजीनियरिंग एथिक्स है। एथिक्स यूपीएससी सिविल सर्विसेज में मेंस में भी आता है लिखने को, मेंस में ही पूछता है, पर उसने स्पेसिफिक लिखा हुआ है एथिक्स में भी इंजीनियरिंग एथिक्स, मतलब अप्लाइड एथिक्स, एथिक्स का एप्लीकेशन इंजीनियरिंग एरिया से रिलेटेड, ये आपके एग्जाम का पार्ट है। फिर मैंने सर्च करना शुरू किया कि इसी टाइटल के नाम से कौन सी किताब अवेलेबल है। मैं आपको बताऊं सोर्स, इसी एज इट इज टाइटल के नाम से किताब कौन सी अवेलेबल है मार्केट में। भाई जो बनाएगा पेपर वो भी, उसको भी ये सब इंस्ट्रक्शन दिए गए होंगे। एक किताब मैंने बताया था इंजीनियरिंग एथिक्स, एक ऑथर है चार्ल्स फ्लेडरमैन। एक किताब मुझे ये मिली, 19 की बात कर रहा हूं जब मैंने ये सब्जेक्ट पहली बार पढ़ाना शुरू किया। एक किताब मुझे ये मिली चार्ल्स फ्लेडरमैन, बहुत ज़्यादा सोर्स इस नाम से अवेलेबल नहीं थे। एक किताब ये मिली, engineering ethics by Charles Fledderman. इस ऑथर की जो बुक है इंजीनियरिंग एथिक्स के नाम से ही आती है, एक सौ पैंसठ पेज के आसपास की किताब है। इसको एज इट इज, इसके मैक्सिमम सेवेंटी परसेंट एरिया इसका कॉपी कर रखा है। एक इंडियन ऑथर की बुक आती है, लाइन टू लाइन मैच हो जाएगा। किताब आती है engineering ethics by Govind Rajan, Govind Rajan Senthil Kumar Natarajan, Anna university के प्रोफेसर हैं साउथ के, इनकी बुक आती है। इसी फ्लैडरमैन से कॉपी कर रखी है ये किताब। कुछ टॉपिक अलग से भी डाले हुए हैं। लैंग्वेज वाइज बहुत अच्छी किताब नहीं है, कोई पैरा कहीं से भी उठा लिया है। जैसे फ्लैडरमैन तो फ्लो में लिखी हुई है, इन्होंने क्या किया, एक पैरा ऊपर से उठा लिया, एक पैरा नीचे से उठा लिया, बीच में दो लाइन अपनी ऐड कर दी। फ्लो नहीं है इस किताब का। अच्छा पढ़ोगे, रीड अगर करोगे बहुत मजा नहीं आएगा इसको पढ़ने में, है पतली सी किताब। तुम्हें कुछ नहीं पढ़ना हो, क्लास में ऑलरेडी मैंने सब कुछ पढ़ा रखा है, इन दोनों के अलावा भी कंटेंट कवर्ड है क्लास में। इस एथिक्स के नोट्स देख लोगे तो भी क्लास में मैंने इससे कहीं ज़्यादा समझाया हुआ है। तो अगर बुक नहीं पढ़ना है तो क्लास से कवर हो जाएगी बात, पर सम-, समझना जरूरी है, क्योंकि बिना जब तक तो कोई समझाएगा नहीं तब तक ये सब्जेक्ट पल्ले नहीं पड़ेगा। भले पतली सी किताब हो, समझ ही नहीं आएगी, वो मिक्स लगेगा सब एक जैसा। ठीक है, एक किताब जो इन दोनों, इन दोनों से थोड़ी मोटी किताब है, प्रिचर्ड हैरिस के नाम से आती है, प्रोफेशनल एथिक्स। प्रोफेशनल एथिक्स की एक बुक आती है Pritchard and Harris, professional ethics Pritchard and Harris, तीन सौ पेज से ऊपर की बुक है ये। तो मैंने बताया बुक नहीं पढ़नी हो तो सिंपल इंजीनियरिंग एथिक्स, क्योंकि टेक्निकल आपको ज़्यादा पढ़ना है, पेपर तो आपका मेनली टेक्निकल है, टेक्निकल पे फोकस ज़्यादा करो। नॉन टेक में टीचर के ऊपर है कि वो किस तरह से कवर कर रहा है, है पर आसान सब्जेक्ट। और मैं आपको क्लियर बताऊं, नाइनटीन से मैंने सब्जेक्ट लेना शुरू किया है। कोई बच्चा भी नाइनटीन से जो एथिक्स मेरे से पढ़ा हो वो मुझे ये बताए कि भाई अगर दस क्वेश्चन आए होंगे तो सर की कॉपी से कितने मिले होंगे। और एक सेशन यूट्यूब पे सर्च करोगे, इस बार का जो पेपर हुआ है, मैंने पेपर और कॉपी सामने सामने मैच कराई है। इस बार का जो मैंने सॉल्यूशन दिया है इसका पेपर और कॉपी सामने सामने रख के मैच कराया है कि देखो ये कॉपी में लिखा है, ये पेपर है, लाइन टू लाइन मैच कर रहा है, क्योंकि सोर्स जो हमने लिए हैं मार्केट में वही सोर्स अवेलेबल है, बहुत ज़्यादा सोर्सेज है नहीं, क्वेश्चन इसलिए वहीं से कॉपी कर रहे हैं। अभी तक ये ट्रेंड चल रहा है, आगे हो सकता है बदले, पर क्लास यदि आप कर लेंगे तो दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, तो ये सब्जेक्ट आसान है। अगर दस क्वेश्चन आएंगे तो सात आठ क्वेश्चन बन रहे हैं यहाँ पर, इसलिए मैं बोल रहा हूँ दस क्वेश्चन अगर पूछ रहा है तो सात आठ क्वेश्चन बन रहे हैं। भाई अपनी गारंटी मैं ले सकता हूँ, मेरी जिम्मेदारी मैं ले सकता हूँ कि मैं अगर करा रहा हूँ इसको तो इतने क्वेश्चन आपसे बनेंगे, और लाइन टू लाइन बन रहे हैं। उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, पांच पेपर तो चेक हो ही गए, पांच पेपर तो, उन्नीस में पढ़ाया था, बीस से बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चार पेपर तो हो ही चुके, चारों में एथिक्स बना है, दिक्कत नहीं आई है और आसान है।
या जो मैंने पुराने पेपर सॉल्व कराए हैं वहाँ पर देख भी सकते हो, नोट्स से मैच कर रहा है क्वेश्चन। नोट्स पहले बने हैं, पेपर बाद में हुआ है। चार सब्जेक्ट ये हो गए, ये चार कवर कर सकते हो। उसके अलावा तुम्हारे नंबर जो बनेंगे, एक सब्जेक्ट है project management. Project management mechanical और Civil, ये लोग पाँचवें नंबर पे रख सकते हैं। ईसी वाला जो है वो आईसीटी कर ले, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट मैकेनिकल Civil वाले कर लें और ईसी वाला आईसीटी देख ले। अब इलेक्ट्रॉनिक्स, ये इलेक्ट्रिकल वाले बच्चे कम्युनिकेशन कितना पढ़ते हैं, अगर कम्युनिकेशन उनके सिलेबस का पार्ट है, अगर वो पढ़ते हैं तब तो आईसीटी वो रख सकते हैं यहाँ पर। इलेक्ट्रिकल वाले जो बच्चे हैं अगर कम्युनिकेशन का पार्ट वो पढ़ते हैं तो आईसीटी यहाँ पर रख सकते हैं, अदरवाइज ईसी वालों का तो सिंपल सब्जेक्ट है ये। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में कुछ एरिया जो बड़े इंपॉर्टेंट, जैसे पर्ट सीपीएम, पर्ट क्या है, सीपीएम क्या है, टेंडरिंग क्या होता है, प्लानिंग क्या है, कॉन्ट्रैक्ट क्या है, प्रोजेक्ट के अंदर कौन-कौन से फेजेस होते हैं, मतलब एक प्रोजेक्ट की लाइफ साइकिल क्या होती है, प्रोजेक्ट में कौन-कौन से कंस्ट्रेन होते हैं, डायरेक्ट कॉस्ट क्या होती है, इनडायरेक्ट कॉस्ट क्या होती है। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट मैंने पहली बार पढ़ाया था इस बार, इससे पहले मैंने ये सब्जेक्ट कभी नहीं पढ़ाया था। तो unacademy की जो प्लस की क्लास थी, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट पहली बार मैंने कराया था। हालाँकि बच्चे कम आए थे क्लास में, रिकॉर्डिंग में लोगों ने देखा था, लाइव क्लास में बच्चे कम आए थे उसमें, बाद दिसंबर के बाद, दिसंबर मिड के बाद कराया था, रिकॉर्डिंग में कुछ बच्चों ने देखा था, नोट्स मैंने शेयर कर दिए थे सबको। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट जो है इसमें न्यूमेरिकल तो देखो मैंने नहीं कराया, न्यूमेरिकल जीएस में मतलब भी नहीं कराने का, आपसे नहीं बन रहा आप छोड़ दो, मैकेनिकल Civil वालों से बनता हो तो करो, अदरवाइज छोड़ दो। पर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में तीन चार क्वेश्चन ऐसे थे बिल्कुल डायरेक्ट थे, जैसे प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के बारे में बेसिक एक क्वेश्चन आया था, एक direct cost indirect cost question आया था, टाइम कॉस्ट पे क्वेश्चन आया था बफर वाला, वो सब क्वेश्चन क्लास के थे बेसिक और पहले चैप्टर में थे। अब मुझे कैसे पता था ये पूछेगा, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के नाम पे दो ही तीन अच्छी किताबें अवेलेबल हैं। एक किताब जो यूनिवर्सिटी भी रिकमेंड, यूनिवर्सिटी में भी रिकमेंडेड थी, आपको याद होगा कई यूनिवर्सिटी में, जैसे हम लोग फिफ्थ सेमेस्टर में पढ़ते थे प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, उस समय किताब चलती थी के नागराजन, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट की के नागराजन किताब चलती थी। और एक किताब इसमें ठीक है हरिसन बर्नेस, इसमें जो चार्ट वगैरह का पार्ट है ना, गैंट चार्ट वगैरह जो होते हैं, चार्ट वार जो पार्ट है वो हरिसन बर्नेस में ठीक दिया है। तो एक तो किताब है के नागराजन, टाइटल प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के नाम से ही आती है वो, के नागराजन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट। और एक किताब आती है हरिसन बर्नेस, उसकी पीडीएफ भी ऑनलाइन अवेलेबल है, हरिसन बर्नेस। हरिसन बर्नेस ठीक किताब है, उसमें चार्ट वगैरह अच्छे दिए हुए हैं। और भी कई किताबें हैं, प्रसन्ना चंद्रा वगैरह भी है, पर जरूरत नहीं पड़ती उसकी।
मैंने जो आपको नोट्स बनवाए हुए हैं, जो मैंने क्लास में पढ़ाया था, जो मैंने रेफरेंस लिया था, के नागराज स्टैंडर्ड बुक है, जो उसकी लाइन होगी एज इट इज़ सही है, गलती गलती की गुंजाइश कम है, बहुत पुरानी किताब है, और हरिसन बर्नस फॉरेन ऑथर है, उसमें भी गलती नहीं है। तो जो किताब पढ़ो वो बेस्ट किताब। अब किताब नहीं पढ़नी तो नोट्स मैंने ऑलरेडी दे रखे हैं, जो ऑलरेडी मैंने कवर कराया हुआ है। सोर्स मैंने जो रेफर किया था नोट्स बनाते समय, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के नागराजन और हरिसन बर्नेस। सोर्स भी साथ साथ बता रहा हूँ मैं आपको कि मैंने अगर पढ़ाया तो मैंने कहाँ से पढ़ाया है, कि सर ने जो पढ़ाया है उसकी क्रेडिबिलिटी क्या है, उसमें गलतियाँ है कि नहीं है, तो मैंने सोर्स वही लिया हुआ है। आईसीटी जो मैंने पढ़ाया था, आईसीटी आपको एक जगह नहीं मिलेगा। आईसीटी के जो नोट्स मैंने दिए हैं वो अलग अलग जगह से इंफॉर्मेशन है, ज़्यादातर गवर्नमेंट साइट से है, ज़्यादातर जो डाटा है गवर्नमेंट के अलग अलग साइट से, अलग अलग प्रोग्राम्स। तो आईसीटी में आपका OSI layer, TCP IP model, communication वाले पढ़ते हैं। इस बार ये क्वेश्चन आया था स्प्रेड स्पेक्ट्रम वाला, फ्रिक्वेंसी हॉपिंग, शायद ही कम्युनिकेशन वाला कोई बच्चा हो जो ना कर पाया हो। मैंने फ्रिक्वेंसी हॉपिंग के नाम से तो नहीं पढ़ाया था, पर सीडीएमए टेक्नोलॉजी में स्प्रेड स्पेक्ट्रम की चर्चा की थी मैंने। तो फ्रिक्वेंसी हॉपिंग है, एक सब्जेक्ट है इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन वालों का, data communication network. Data communication network जो है उसमें ये सब पढ़ते हो आप। तो ये कम्युनिकेशन का ही पार्ट है प्योरली। जो क्वेश्चन आईसीटी के टफ भी लग रहे थे, इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए वो क्वेश्चन आसान थे। रैंडम वेरिएबल का क्वेश्चन आ जाए, या आपका कम्युनिकेशन में ये ओएसआई मॉडल पूछ ले, टीसीपी आईपी पूछ ले, लैन मैन वैन क्या होते हैं, वाईफाई क्या होता है, वाईमैक्स क्या होता है, mobile technology, satellite communication, pure communication का पार्ट है और ईसी वालों को आसान पड़ता है आईसीटी। उसके अलावा इसमें जो करंट के प्रोग्राम्स हैं, डिजिटल इंडिया प्रोग्राम क्या है, डिजी लॉकर क्या है, उमंग ऐप क्या है, नए नए प्रोग्राम जो चल रहे हैं डिजिटल वाले उनके बारे में बताइए, digital payment system, crypto currency, blockchain technology, lidar technology क्या होती है, ये सारा आपका इसमें कवर होता है। तो आईसीटी का एक तो स्टैटिक पार्ट है जो कम्युनिकेशन वाला पार्ट है, और एक इसका करंट का पार्ट है, ई गवर्नेंस, मीटी का क्या काम होता है, ट्राई का क्या रोल है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स क्या होता है, क्लाउड कंप्यूटिंग क्या है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है, वो सब आप इसी में पढ़ते हैं। चैट जीपीटी आजकल न्यूज़ में है, तो वो सब आपका इसका पार्ट आईसीटी का। पांचवें नंबर पे ये रख सकते हैं। छठे नंबर पे क्या कर सकते हैं, एक सब्जेक्ट आपका स्टैंडर्ड्स एंड क्वालिटी इंफॉर्मेशन, ये स्टैंडर्ड्स एंड क्वालिटी, ये सब्जेक्ट आपका इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग जो सब्जेक्ट है मैकेनिकल का, इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग का ही पार्ट था ये। 2017 में जब जीएस का पेपर चेंज हुआ ESE में, तो इस इंडस्ट्रियल से निकाल के इसको जीएस में जोड़ दिया। स्टैंडर्ड एंड क्वालिटी मैकेनिकल का इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग का ही पार्ट है ये, तो मैकेनिकल वालों के लिए आसान पड़ता है। इसमें कुछ टॉपिक बड़े इंपॉर्टेंट, जैसे सिक्स सिग्मा, कोई लेक्चर उठा के देख लो जिसमें मैंने स्ट्रेटजी बताई हो और सिक्स सिग्मा का जिक्र ना किया हो। सिक्स सिग्मा पे इस बार, इस बार लगातार चार क्वेश्चन आए थे, चारों डायरेक्ट क्वेश्चन थे। ये चार के चार क्वेश्चन बनते इसमें, कुछ भी टफ नहीं था उसमें। सिक्स सिग्मा चार क्वेश्चन, चारों आसान थे। अब ये सब अगर नहीं करके जाओगे तो बात नहीं बनेगी। जैसे इसमें मैंने बता, मैं तीन चार टॉपिक बोलता हूँ इसके अंदर। एक तो सिक्स सिग्मा, दूसरा T Q M, total quality management, six sigma, T Q M, I S O standards कौन कौन से हैं, उसके अलावा Deming profound knowledge, Deming principle, Deming profound knowledge, Deming principle वाला टॉपिक, उसके अलावा परेटो प्रिंसिपल वगैरह पता होने चाहिए। ये जनरल जनरल क्वेश्चन है जो आपको स्टैंडर्ड क्वालिटी, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट मिलाकर ये सब पता होना चाहिए। सिक्स सिग्मा चार क्वेश्चन थे इस बार। वही है ना, जो बच्चा ध्यान देगा, स्ट्रेटजी पार्ट बताया हुआ है, नोट कर लिया होगा, पेपर में पढ़ के गया होगा, बना लिया। काफ़ी बच्चों ने ESE में अच्छा स्कोर किया है जीएस इस बार, और पेपर हो चुका है। आप कोई पुराना वीडियो उठा के देखो, सब एज इट इज बताया हुआ है। पर 99% टाइम टेक्निकल को दिया और नॉन टेक को 1% टाइम भी नहीं दे रहे हैं, 10% टाइम भी नहीं दे रहे हैं, तो कहाँ से बन जाएगा? टीचर लाख चिल्लाए, 1000 बार बता दे तो भी फायदा नहीं अगर आप ध्यान ही नहीं दे रहे हो बात पे। बार बार स्ट्रेटजी वीडियो मांग रहे हो, देख रहे नहीं, ध्यान दे नहीं रहे उस पर, तो कोई मतलब नहीं बताने का। जो कंसर्न कम से कम नोट्स बना ले एक बार, कम से कम वो टॉपिक को देख ले। प्रीवियस ईयर पेपर इतनी इतनी बार सॉल्व कराए हैं, सिक्स सिग्मा क्वेश्चन वहां भी आया हुआ था। एक क्वेश्चन तो 18 वाला question as it is repeat किया है 23 में, पुराने पेपर से रिपीट कर दिया सीधा सीधा। पेपर को समझना जरूरी है। बार बार रोते रहेंगे पेपर टफ है, कई क्वेश्चन नहीं बन रहे, जो नहीं बन रहे उनकी चर्चा कर रहे हैं, जो इतना सारा पेपर बनने वाला है उसकी बात ही नहीं कर रहे। मैं कह रहा हूं 40% पेपर तुम्हारा ना बने, छोड़ दो 40% पेपर, तब भी तुम्हारा 100 नंबर 90 नंबर का इंतजाम है इसमें। पूरा पूरा जोड़ 40% पे सर न्यूमेरिकल आ गया था इसमें, इसमें ये पूछ लिया था मटेरियल साइंस में, अरे मत करते उसको, छोड़ के चले आते, कोई दिक्कत नहीं होती, तो भी 100 मार्क्स तक का इंतजाम है। पेपर बनाने वाला पागल नहीं है, इतना पेपर वो उस हिसाब से सेट कर रहा है कि तुम्हारा 90 100 की रेंज में नंबर आ जाए। ये गलती तुम कर रहे हो कि जो नहीं करने वाले क्वेश्चन है, छोड़ने वाले क्वेश्चन है, उन पर जान लगाए पड़े हो, उनको छोड़ के चले आओ सीधे सीधे, कोई दिक्कत नहीं है। ये दिमाग में जो फि-, फितूर चल रहा है कि ज़्यादा करूंगा तो नंबर ज़्यादा आएंगे, इसको दिमाग से निकालो। अभी भी अगली बार भी पेपर होगा, कम से कम 30 से 40% पेपर बिल्कुल एब्सर्ड होगा, सीधे सीधे छोड़ के चले आना, मत करना उसको, तब भी 100 नंबर तक का इंतजाम पेपर में मिलेगा तुम्हें। इस बार का पेपर भी मैच कराया था मैंने, 104 नंबर के आसपास पेपर ऐसा था जो बनने वाला था इस बार का पेपर, जनरल तैयारी से।
जबकि मैंने लेंदी क्वेश्चन मैथ्स के भी हटा दिए, जो नहीं बन रहे थे उनको भी हटा दिया मैंने। और 104 नंबर में बोल रहा हूँ जो line to line as it is paper बनना था, जहाँ पे तुम ये नहीं बोल सकते ये पढ़ा नहीं है। डायरेक्ट क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ। एनालिसिस पढ़ी है दो पार्ट में यूट्यूब पे, चाहे तो निकाल लो। ESE 2023 analysis Saurabh Pandey search करोगे, दो पार्ट आएंगे, उसमें देखना कौन से क्वेश्चन बनते कौन से नहीं बनते। और जो बनने वाले क्वेश्चन है मैं उनको कंसिडर कर रहा हूँ जो एज इट इज कॉपी में मैच करें। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि इसको सोच लेते इस कंटेक्स्ट में हो जाता, नहीं। इसके बाद क्या कर सकते हो, इसके बाद एक सब्जेक्ट मटेरियल साइंस जैसे मैंने बाद में रखा था, आप देखना मैंने इस बार मटेरियल साइंस को बाद में रखा था, जो 23 के लिए मैंने बोला था कि मटेरियल साइंस जो है थोड़ा अलग तरह का सब्जेक्ट है, स्टैंडर्ड क्वालिटी के बाद इसको इंटरचेंज कर देना। मैकेनिकल Civil वाले आईसीटी कर लें, बाकी लोग प्रोजेक्ट मैनेजमेंट कर लें, ब्रांच जो है शिफ्ट कर देना, मैकेनिकल और Civil वाले आईसीटी, EC वाले प्रोजेक्ट मैनेजमेंट। इसके बाद फिर मैंने रखा था मटेरियल साइंस। इसके बाद मैंने मटेरियल साइंस बताया था, और मटेरियल साइंस में मैंने आपसे बताया था कि 50% एरिया ये मैकेनिकल से रिलेटेड है, 40% एरिया EC से रिलेटेड है, 10% आपका Civil से रिलेटेड है। मटेरियल साइंस जो बीटेक फर्स्ट ईयर में आप पढ़े हुए हैं, जनरल इंजीनियरिंग पढ़े हुए चारों ब्रांच के लिए कॉमन वो पार्ट है ये। जैसे मटेरियल साइंस में क्रिस्टल लेटिस, अब क्रिस्टल के बारे में क्वेश्चन पूछ ले तो आप ये नहीं कहोगे सिलेबस का पार्ट है, मैकेनिकल वाले अपने मटेरियल साइंस में ही पढ़ते हैं और यहाँ जीएस में भी दिया हुआ है, जो बीटेक फर्स्ट ईयर में पढ़े हो सबने पढ़ा हुआ है। EC में P type semiconductor, N type semiconductor, doping क्या होती है, फर्मी लेवल क्या होता है, कंडक्शन बैंड क्या है, वैलेंसी बैंड क्या है, ठीक है, ट्राईवैलेंट इंप्योरिटी कौन सी है, पेंटावैलेंट कौन सी है, शॉटकी डिफेक्ट क्या होते हैं, फ्रैंकल डिफेक्ट क्या होते हैं। यहीं पर मैंने एग्जाम्पल में पूरे नाम बोले हुए हैं। फ्रैंकल डिफेक्ट, शॉटकी डिफेक्ट दोनों बोले हुए थे। पिछली बार फ्रैंकल आया था, इस बार शॉटकी वाला क्वेश्चन आया हुआ है, एज इट इज क्वेश्चन है। अब एक एक क्वेश्चन भी इस तरह से निकल जाता तो भी अच्छे खासे नंबर हो सकते थे। अब शॉटकी वाला क्वेश्चन नहीं बना होगा लोगों से तब भी दिक्कत है, बता के भेजा हुआ है कि मटेरियल साइंस में जनरल क्वेश्चन EC related, semiconductor basics के बारे में और डिफेक्ट्स वगैरह जो पढ़ते हो, मैकेनिकल के साइड से क्रिस्टल लैटिस वगैरह जो पढ़ते हो, उसके अलावा पैरामैग्नेटिक, पीजो इलेक्ट्रिक, ये सब नाम जानना, फेरोमैग्नेटिक क्या होते हैं उनके बारे में जानना। और Civil का पार्ट क्या है, अगर फ्लाई ऐश का कंपोजिशन पूछ ले, सीमेंट का कंपोजिशन पूछ ले, तो आप ये नहीं कह सकते कि सिलेबस का पार्ट नहीं है, है वो भी मटेरियल साइंस, ठीक है। तो इस तरह से ये बटा हुआ है। तो एक एक दो दो क्वेश्चन भी यहाँ से निकालते बात बन जाती है। मटेरियल साइंस ज़्यादा नहीं आया था, 7 क्वेश्चन थे, शायद 2-3 तो न्यूमेरिकली आ गए थे। अब न्यूमेरिकल जिसका टेक्निकल पार्ट मटेरियल साइंस का होगा वो बना लिया होगा, बाकी ब्रांच से नहीं बना होगा। पर शॉटकी डिफेक्ट का जो क्वेश्चन था वो बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन था, वो बन जाता। मैंने इसको रखा भी प्रायोरिटी में बाद में सब्जेक्ट को इस बार। पहले मैं मटेरियल साइंस को शुरू में चौथे नंबर पे बोलता था, पिछली बार मैंने इसको 8वें नंबर पे बोला है, इतना नीचे लिखा था मैंने कि इसको 8वें नंबर पे करना।
और इसमें ही बता के भेजा था ईसी वाला जो टॉपिक है फ्रेंकल, शॉटकी, सेमीकंडक्टर, पुराना वीडियो कोई चला के देख लो, ये सब में बोला हुआ कि ये पढ़ के जाना। पुराने पेपर में भी क्वेश्चन आया हुआ है फ्रेंकल शॉटकी वाला। तो प्रीवियस ईयर नहीं लगाओगे, क्लास में स्ट्रेटजी नहीं सुनोगे, सिलेबस नहीं पढ़ोगे तो कहाँ से क्वेश्चन बन जाएंगे। पढ़ने का देखो कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है, पढ़ना ही पड़ेगा। आप सोचो मैं सब्जेक्ट छोड़ के चला जाऊं, टॉपिक स्किप कर दूं, बात नहीं बनेगी। कौन सा क्वेश्चन कहाँ से पूछ लेगा आपको नहीं पता। सिलेबस छोड़ना आप अफोर्ड नहीं कर सकते जिस तरह का कंपटीशन है। कम से कम ये टॉपिक की लिस्ट जो मैंने बोली है वो लिस्ट भी नोट किए होते तो भी वो टॉपिक पढ़ के चले जाते तो भी क्वेश्चन मिल जाते। सिक्स सिग्मा चारों क्वेश्चन बन जाते, ईसी में आपका शॉर्ट की वाला क्वेश्चन बन जाता। क्रिस्टल वाले पे एक न्यूमेरिकल था, मैकेनिकल वालों से बना हुआ, शायद ईसी वालों को दिक्कत हुई होगी क्योंकि मटेरियल साइंस में जीएस में किसी ने न्यूमेरिकल कराया मुझे लगता नहीं। जो मेरे सब्जेक्ट हैं मैंने क्या क्या पढ़ाए हुए हैं, मैंने पढ़ाया था इन्वायरमेंट, इस बार वाले बैच में तेईस का पेपर हुआ था उनके लिए मैंने इन्वायरमेंट कराया था, एथिक्स कराया था, आईसीटी कराया था, सेफ्टी और करंट अफेयर, डिजाइन ड्राइंग मैं नहीं पढ़ाता हूँ। ये पांच सब्जेक्ट मैं पहले से भी करा रहा था unacademy पर। छठा सब्जेक्ट मैंने प्रोजेक्ट मैनेजमेंट पढ़ाया था इस बार ट्वेंटी थ्री वाला जो पेपर हुआ है प्रोजेक्ट मैनेजमेंट नया सब्जेक्ट जोड़ा था मैंने। उससे पहले जो मैं फाइव टॉपिक करा रहा था उसमें environment, ethics, ICT, design drawing safety में ओनली सेफ्टी पार्ट छोटा सा टॉपिक है, डिजाइन ड्राइंग मैं नहीं कराता हूँ। Environment, ethics, ICT, safety, current affair, ये पांच पहले से करा रहा था। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट पिछली बार कराया है। ये छह सब्जेक्ट टोटल मैंने डील किए थे। मटेरियल साइंस मैं नहीं पढ़ाता हूँ, स्टैंड क्वालिटी मैंने नहीं कराया। हाँ, स्टैंड क्वालिटी में सिक्स सिग्मा मैंने बार बार बोला था कि जरूर करके जाना, क्वेश्चन बनेंगे, और अच्छी किस्मत थी कि चार क्वेश्चन आए। अब जिसने सुना होगा उसने बनाया पूरा होगा। कितने हो गए, दो, चार, छः, आठ सब्जेक्ट हो गए। केवल आपका बचा डिजाइन ड्राइंग सेफ्टी और current affair. Design drawing and safety, इसमें सेफ्टी वाला पार्ट मैं केवल कराता हूँ, डिजाइन ड्राइंग मैं नहीं कराता हूँ। सेफ्टी वाला भी एक क्वेश्चन जो आया था, कैटास्ट्रॉफिक का मतलब क्या है और क्रिटिकल का क्या मतलब, वो तो इंग्लिश वर्ड भी है, सेफ्टी का पार्ट था, ये बताया हुआ है वहाँ पर। डिजाइन ड्राइंग वाला पोर्शन जिसने कराया होगा वो बताया होगा आपको। तो ये नौवें नंबर पे रखा था मैंने, और दसवें नंबर पे मैंने रखा था करंट अफेयर्स, जहाँ पे लोगों को सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है, हाथ पैर फूलने लगते हैं करंट अफेयर में। करंट अफेयर मैंने बिल्कुल बाद में रखा था, क्वेश्चन आ रहे हैं इस समय, दस दस क्वेश्चन, बारह बारह क्वेश्चन पूछ रहा है, पर क्यों करंट अफेयर को बाद में रखा था? करंट अफेयर के नाम पर आप लोग कहते हो सर न्यूज़पेपर पढ़ना है कि नहीं, आपको ज़रूरत नहीं है। अगर आपका टारगेट ओनली इंजीनियरिंग सर्विसेज है तो आपको नहीं पढ़ना न्यूज़पेपर। अगर आप सिविल सर्विसेज के एस्पिरेंट होते तो द हिंदू पेपर पढ़ना ही पड़ता। सिविल सर्विसेज को मैं मस्ट टू रीड बोलता हूँ, द हिंदू पढ़ना ही पड़ेगा, उसका सब्स्टिट्यूट नहीं है। कुछ लोग इंडियन एक्सप्रेस रिकमेंड करते हैं, मुझे द हिंदू पेपर ही पसंद है, ठीक है, कवरेज उसका बड़ा अच्छा होता है। ईएस वालों को जरूरत नहीं है। फिर ईएस वाले कहते हैं सर मैगजीन कोई बताओ, मैगजीन की भी जरूरत नहीं तुम्हें।
भाई कई पब्लिकेशन है, कई कोचिंग है, वो मैगजीन को प्रमोट करेंगे, सब कुछ बिजनेस है, मार्केटिंग की बात है। यहाँ तुम्हें मैगजीन की भी जरूरत नहीं है। क्यों मंथली मैगजीन पढ़ोगे या डेली तुम यूट्यूब पे करंट अफेयर सर्च करते हो या कोई वेबसाइट चेक करते हो करंट अफेयर के लिए? अगर तुम्हारा टारगेट इंजीनियरिंग सर्विसेज है, तुम्हें कुछ करने की जरूरत नहीं है। क्लास में जितना मैं कराता हूँ, जितने वीडियो मैं करंट के डालता हूँ, वो सफिशिएंट होगा। इस बार भी जल जीवन मिशन सीधा क्वेश्चन था, World Bank ease of doing business index सीधा क्वेश्चन था, एक आपका टर्शरी सेक्टर पूछा था इकोनॉमी का, वो डायरेक्ट क्वेश्चन था। जितने बनने वाले क्वेश्चन है वो सब उतनी क्लास से बन जाएंगे। तुम अखबार ना पढ़ते, मैगजीन ना पढ़ते तो भी हो जाता, और उतना ही करंट अफेयर बनेगा। तुम कुछ भी पढ़ लो और उतना ही बनेगा। कोई और इंस्टीट्यूट या कोई और मैगजीन ये दावा कर दे कि इससे ज़्यादा क्वेश्चन अगर बने ES में तो बताओ, और वहाँ तुम्हें 100 घंटे से ज़्यादा देना पड़ गया है। ये मैं 40 से 50 घंटे के बीच पढ़ाता हूँ, 40-50 आवर्स के आसपास मैं इसको कराता हूँ, उतना करंट कर लेना बहुत होगा। वस्सेनार अरेंजमेंट सीधी कॉपी की लाइन है, क्वेश्चन आया था, ठीक है। करंट अगर बनने वाला आएगा तो आपकी कॉपी से आ जाएगा, और नहीं बनने वाला आएगा तो कोई मैगजीन कोई कोचिंग कर लेना, कहीं से नहीं बनेगा। फिर मैं ओवर कॉन्फिडेंस में ये बात नहीं कह रहा हूँ, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जितनी इंपॉर्टेंट चीज़ है मैं पहले ही करा दूंगा इसमें। और पेपर टेक्निकल है आपका, नॉन टेक को देखते हुए 50 आवर्स से ज़्यादा इसको लगाना ठीक नहीं है। अगर आप इसमें मैगजीन पढ़ रहे हैं, अखबार रोज पढ़ रहे हैं, 50 घंटे मेरी क्लास भी कर रहे हैं, तो उतने टाइम में तो आप बाकी सारे सब्जेक्ट कर लोगे। मैं ये बात कोई ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं कह रहा हूँ कि क्लास से करके जाना तो आ जाएगा, मैं इसलिए बोल रहा हूँ वर्थ नहीं है उससे ज़्यादा टाइम लगाना, क्योंकि अगर तुम इससे ज़्यादा टाइम यहाँ लगा दिए तो कोई टेक्निकल सब्जेक्ट छूट जाएगा या बाकी नॉन टेक नहीं हो पाएंगे। या तुम्हें लगता ही है कि मुझे और ज़्यादा करना है तो तब करना जब तुम्हारा टेक्निकल पूरा तैयार हो जाए, ये 9 नॉन टेक के सब्जेक्ट तैयार हो जाए, प्रीवियस ईयर लगा लो, टेस्ट सीरीज लगा लो, तब जरूरत से ज़्यादा पढ़ना इसको, और टाइम बचेगा ही नहीं, वो न, वो दिन कभी आएगा नहीं। भाई टेक्निकल तुम्हारा पहले पूरा रेडी हो जाए, ये 9 सब्जेक्ट रेडी हो जाए ऊपर वाले, प्रीवियस ईयर लग जाए 2 बार, टेस्ट सीरीज लग जाए, उसके बाद तुम्हें ज़्यादा करंट अफेयर पढ़ने की इच्छा है तो पढ़ना। पर वो सब किए बिना पहले ही करंट अफेयर में टाइम बर्बाद करोगे तो बाकी सिलेबस छोड़ बैठोगे, एक साल में खत्म ही नहीं होगा सिलेबस आपका। और 50 आवर्स में दे रहा हूँ, उतना ही कर लो, बहुत है, उतने में ही इतना पढ़ा दूंगा मैं कि काफ़ी क्वेश्चन आपके वहां से निकल जाएंगे। 50% के आसपास क्वेश्चन बनेंगे, 50% में दिक्कत होगी, वो मत करना, कोई फर्क नहीं पड़ेगा उतने से। अब सारा अगर जोड़ के निकालोगे 100 मार्क्स तक का इंतजाम है इसमें। और 40% पेपर ऐसा होगा जो बिल्कुल बकवास, जो तुम्हें सिर पैर नहीं मिलेगा क्वेश्चन का, मत करना उसको, छोड़ देना। 40% पेपर तकरीबन ऐसा होगा जिसपे लोग बार बार कहते हैं बहुत टफ है, नहीं बन रहा। वो नहीं बनेगा, वो नहीं बनने के लिए ही दिया गया है कि कट ऑफ को नीचे लाया जा सके। टेक्निकल में क्योंकि सारे अच्छे हैं, टेक्निकल में कंपटीशन टफ है। क्लियर है?
अब किसी का कोई क्वेश्चन है तो पूछ लीजिए, कोई किसी का क्वेश्चन है तो पूछ लीजिए, कोई कंसर्न हो अगर। GATE के साथ कैसे मैनेज करें? यशवंत, ESE strategy को लेकर कुछ दिन पहले वीडियो डाला था मैंने, मेरे चैनल पे भी अवेलेबल होगा। कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो डाला था, वो मेरे चैनल पे भी होगा, unacademy पे ही पड़ा हुआ है, कहीं से भी देख लो। इतनी इतनी जगह लेक्चर पड़े हुए हैं कि मिस होने की बात ही नहीं है। जो मेरा वाला यूट्यूब चैनल है Saurabh Pandey G S for all, उस पर अभी मैंने पिछले में, पिछले महीने मतलब बाईस तारीख के बाद चेक करोगे, बाईस फरवरी के बाद एक लेक्चर पड़ा हुआ है इस यूट्यूब चैनल पे, जिसमें मैंने GATE और ESE कैसे प्लान करना है वो सब बताया हुआ है। यूट्यूब पे unacademy के चैनल पे ही पड़ा हुआ है, पर पुराने वीडियो में ढूंढना पड़ेगा, सर्च करोगे मिल जाएगा। GATE ESE कैसे साथ में प्लान करना है, तीन वीडियो डाले थे मैंने इस पर, एक सिविल सर्विसेज के रिगार्डिंग बैक टू बैक तीन दिन आया था, बाईस तेईस चौबीस शायद डेट थी। एक सिविल सर्विसेज का था, एक ईएस का था और एक वीडियो था एसएससी, जेई और सीजीएल वगैरह को लेकर। तो इस चैनल पे भी देख सकते हो, unacademy पे सर्च मारोगे तो पुराना वीडियो मिल जाएगा आपको, जहाँ पे प्लानिंग कैसे करनी है, सब्जेक्ट को कैसे लेकर चलना है, वो सब बताया हुआ है मैंने। आशुतोष मैंने बता रखा है, मैंने बताया यहाँ पे तीन वीडियो पड़े हैं, देख सकते हैं हम उधर। और बहुत सारे एग्जाम दिमाग में रखो मत, मैं बार बार बोल रहा हूँ, बहुत सारे एग्जाम दिमाग में मत रखिए। अब आप सोचोगे मैं जेई भी दे दूँ, सीजीएल भी दे दूँ, ईएस भी कर लूँ, GATE भी कर लूँ, एक भी नहीं निकलेगा। उन सब वीडियो में यही चर्चा की है मैंने, कौन सा एग्जाम देना है कौन सा नहीं देना। और पेपर जब करने बैठे हैं तो अस्सी परसेंट क्वेश्चन देखो, आ, पेपर ऑफलाइन है, आपको हार्ड कॉपी मिल रही है, पेपर को पलटो, जो सिंपल क्वेश्चन है उसको पहले कर लो, आसान आसान क्वेश्चन जो डायरेक्ट दिखे उनको पहले कर लो। उसके बाद जब पेपर पलटो, कुछ क्वेश्चन में तुम्हें डाउट रहता है, ए लगाऊं कि बी लगाऊं, तो अस्सी परसेंट से ऊपर कॉन्फिडेंस हो तब तो तुक्का लगाना। तुक्का भी तब लगाया जाए जब अस्सी परसेंट से ऊपर हमें श्योरिटी है कि ये आंसर होगा, तब तुक्का लगाना। उसके अलावा तीसरे टाइप के क्वेश्चन लास्ट में केवल वो बचेंगे जिनमें तुम्हें सिर पैर नहीं पता, तुम नहीं जानते क्वेश्चन, उनको मत करना। तीसरे टाइप के क्वेश्चन जिनमें तुम्हें बिल्कुल आइडिया नहीं है, उन क्वेश्चनों को मत करिएगा। ये तीन वैरायटी हो सकती है। इतना भी अगर करके चले आओगे आप देखोगे नब्बे से सौ के बीच आप रहोगे, और ये अपने आप में डिसेंट स्कोर है ESE के लिए। ठीक है, और किसके क्या क्वेश्चन है पूछिए। सीक्वेंस मैंने बता ही दिया, एक एक सब्जेक्ट भी एक बार में लेके चलोगे आराम से अक्टूबर तक आपका सारा कंप्लीट हो जाएगा जीएस। भाई मैथ्स सेफ्टी तैयार है, कोई बच्चा थर्ड ईयर में है तो मैथ्स सेफ्टी रेडी कर ले, बाकी जीएस के चक्कर में ना पड़े। फाइनल ईयर में जब आएगा, GATE तैयार हो चुका होगा, तब नॉन टेक एक एक सब्जेक्ट शुरू करे। कोई बच्चा गैप ईयर करके तैयारी कर रहा है तो मैथ्स सेफ्टी पहले कर लो, बाकी सब्जेक्ट एक बार में एक सब्जेक्ट नॉन टेक चलने दो, बाकी टेक्निकल पढ़ते रहो पूरे दिन। एक से डेढ़ घंटे नॉन टेक का कोई एक सब्जेक्ट शुरू करो, बाकी सब्जेक्ट अपना टेक्निकल चलने दो। आप देखोगे एक महीने में एक सब्जेक्ट भी निपटाओगे, अक्टूबर तक आते आते नॉन टेक तैयार होगा। चार पाँच महीने रिवीजन के लिए मिल जाएंगे आपको, चार महीने कम से कम। और एक डेढ़ घंटा मैनेज करोगे तो भी नॉन टेक आप तैयार कर लोगे, एक महीने में एक सब्जेक्ट भी होगा तो भी इजीली हो जाएगा। At the rate aspirant ESE pre cleared mains missed by four marks. Pass out year कब का एस्पिरेंट? 2020 पास आउट हो तो 23 हो गया। GATE दिया था, अगर आपको तैयारी करते दो तीन साल हो चुके हैं तो टेक्निकल आपका अच्छा है, प्री आपने निकाला भी है, मेंस थोड़े से नंबर से रह गए, और आपको ब्रांच क्या है, आपको देना तो पेपर ज़रूर चाहिए, पर मैं ये रिकमेंड करूंगा कि साथ में एमटेक या कुछ ज्वाइन कर लो, पूरा गैप मत करो, क्योंकि तुम अगर गैप कर भी लोगे तो भी दिन में बारह घंटे नहीं पढ़ोगे। तैयारी में पहले साल जितना एफर्ट होता है, तीसरे चौथे साल में एफर्ट उतना हो नहीं पाता। तुम अगर गैप, अभी तुम्हारा जोश हाई होगा कि सर चार ही नंबर से रुका हूँ, गैप कर लेता हूँ, तीन महीने बाद तुम्हें फ्रस्ट्रेशन आने लगेगा, सर मेरा ईयर ख़राब हो रहा है, निगेटिविटी आ रही है। चार ही घंटे दिन में इफेक्टिव पढ़ोगे, बाकी टाइम दिमाग लो रहेगा, फ्रस्ट्रेशन आएगा। तो क्यों ऐसा ना करो कि या तो एमटेक ज्वाइन कर लो, ठीक ठाक कॉलेज अगर मिल जाए, अगर तुम्हारे पास स्कोर है GATE वगैरह का, ठीक ठाक ब्रांच, ठीक ठाक कॉलेज मिल जाए, तो एमटेक में भी प्लेसमेंट अच्छे हो रहे हैं इस समय। एमटेक में भी प्लेसमेंट का चांस रहेगा, टीचिंग का ऑप्शन भी खुलेगा, कल को कुछ नहीं होगा तो पीएचडी का भी ऑप्शन खुलेगा, प्रोफेसर के साथ अच्छी ट्यूनिंग होगी, कहीं वही कहीं पर प्लेस करा सकते हैं या कहीं रिकमेंड कर सकते हैं और कोर्सेज के लिए। एमटेक करने के बाद ऑप्शन खुल जाएंगे। और एमटेक करते करते ऐसा नहीं है कि तुम बारह घंटे पढ़ रहे होगे, सेमेस्टर एग्जाम में मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि तुम घर पे गैप करके पढ़ोगे तो भी चार पाँच घंटे पढ़ोगे, एमटेक करने के साथ टाइम दोगे तो भी चार पाँच घंटे निकाल सकते हो। जॉब वाले भी ऐसे ही तैयारी करते हैं, और जॉब के मुकाबले एमटेक में टाइम तुम्हें ज़्यादा ही मिलेगा। सैटरडे संडे छुट्टी है, जितना मर्जी पढ़ो, क्योंकि तुम्हारा सारा पढ़ा हुआ है, तुमको revision, previous year paper, test series, तीन चीज़ करना है। Revision, previous year, test series. चार नंबर से रुके हो तो तुम्हारी नॉलेज में कोई कमी नहीं है, तुम्हारे अंदर वो सारा पोटेंशियल सेलेक्ट हो सकते हो। पर गैप ईयर बढ़ाने की बजाय मैं रिकमेंड करूंगा एमटेक या कुछ काम करते हुए साथ में उसको कंटिन्यू करो तैयारी को, पूरा पूरा गैप नहीं करना। नॉलेज में कमी आपके नहीं है, आपका लेवल आ चुका है सिलेक्शन होने वाला। अगर बीस परसेंट कट ऑफ से दूर होते मैं मना कर देता।
राजस्थान जी के काफ़ी लोग कह तो रहे हैं, पर अभी तुरंत फ़िलहाल प्लान नहीं है। कुछ अगर होगा तो मैं बताऊंगा, पर अभी फ़िलहाल जो मैं अपने चैनल पर करा रहा हूँ वो इन्वायरमेंट चल रहा है। तुरंत तुरंत अभी मैंने कोई प्लान नहीं किया इसके लिए। हाँ, लेकिन क्वेरी काफ़ी है, कई बच्चे पूछ रहे हैं, कुछ अगर प्लान करूँगा तो मैं अनाउंस करूँगा। ES की क्लास कैसे कब होगी? ESE 2024 के लिए unacademy ने ऑनलाइन में तो अभी कोई क्लास अनाउंस नहीं कर रखी है। जो ऑफलाइन बैच unacademy का बन रहा है उसी के थ्रू ऑनलाइन भी जाएगा, ऐसा कुछ प्लान है। तो अभी मुझे तुरंत क्लैरिटी नहीं है और शायद मई से पहले अभी कोई जीएस का बैच हो भी नहीं रहा। मई जून के पहले शायद कोई जीएस का बैच उससे पहले होगा भी नहीं। तो इसके लिए आप unacademy को मैसेज करके पूछिए कि क्या प्लानिंग है, कब वो कराना चाह रहे हैं, मुझे भी क्लैरिटी नहीं है। ESE 24 GS के लिए unacademy कब से प्लान करेगा, मुझे इसका आइडिया नहीं है, मुझे क्योंकि कोई डेट वगैरह नहीं बोली गई है। हाँ, ये बोला गया है कि ऑफलाइन जब चलेगा उसी से ऑनलाइन जाएगा, सिर्फ ऑनलाइन का कोई बैच कब से बनेगा मुझे भी क्लैरिटी नहीं इसके बारे में। तो ये जो क्वेश्चन है आपका कि जीएस के लिए unacademy पे करना है, तो फिर आप unacademy मैनेजमेंट को मैसेज डालिए, वही बता पाएंगे इसके बारे में, क्योंकि काफ़ी बच्चों ने सेम क्वेश्चन पूछा है इसी बारे में। तो I hope काफ़ी क्वेरीज आपकी सॉल्व हो गई होंगी पेपर को लेकर। सेक्शनल कट ऑफ का मतलब मैंने बताया मनीष, पासिंग मार्क्स की तरह। पासिंग मार्क्स, पासिंग मार्क्स जब लाओगे तभी बाकी नंबर कट ऑफ में जुड़ेंगे। पासिंग मार्क्स किसी में रह गए तो फिर काउंट नहीं होगा। जैसे जीएस में 29 नंबर अगर आए तो कट ऑफ बात ही नहीं होगी, उतने में रिजेक्ट हो गए। पासिंग मार्क्स पहले पास करना होगा तभी दोनों की कंबाइंड कट ऑफ ली जाएगी। एक थ्रेशोल्ड मिनिमम मार्क्स, वो सेक्शनल पासिंग मार्क्स कह लो, कट ऑफ की बजाय पासिंग मार्क्स बोल दो, मिनिमम क्वालिफाइंग क्राइटेरिया बोलते हैं इसको। मनीष मैंने बता दिया था, Saurabh Pandey GS for all अभी लिखा था यहीं पर, देख लो। ठीक है, चलो क्लास यहीं तक रखते हैं, कल फिर किसी और टॉपिक पे चर्चा करेंगे। टाइमिंग कल भी यही रहेगी यूट्यूब पे, unacademy की जो क्लास यूट्यूब वाली है कल भी टाइमिंग यही रहेगा, कल किसी और टॉपिक पे डिस्कशन होगा। ठीक है class, thank you, thank you all of you.